मेरे पास तुम लोगों के लिए एक गिफ्ट है बट उसके लिए तुमें इस टाइम स्टैम पर इस स्पीड में विडियो देखना पड़ेगा तो यार स्वागत है आप सब का फिर से एक बार पोक्यूमोन में एपिसोड में तो अगर आपको याद होगा तो पिछली एपिसोड में हम पहुच चुके थे इस बग वाले क्रॉस डामेशन में यहाँ पर हमने जीत लिया था एक बग पिन अब हमारे पास है लिटरली साथ प पाएंड जब हम सोतव तो हरा देंगी तो हमें पता चलीगा कि एमेजीयम क्या है तो चलो देखते हैं कि आज कि इस एपिसोड में हमें मालूम पड़ेगा याफिर नहीं कि ảमी आउयं क्या है एमीलिं का काम है यह क्वाई गश्यों कोलते हैं इसकी ř smth मेरी को मालूम पड़ गई थी बट वो ट्रिक काम करेगी या फिर नहीं ये मुझे नहीं मालूं तो चलो यहर देखते हैं पहले तो हम जाएंगे पॉइजन बार्ब की मदद से पॉइजन वाले ख्रोस डामेशन में अफ्कोर्स लेट्स को सिलवर पाउडर रखा है मैंने गार्ड़ वार के साथ बट मैं सिलवर पाउडर को अब हटा रहा हूँ और पॉइजन बार्ब दे दिया है कि अपने काड़ वार को पहले को मैं अपने गलीट को सामने रख देता हूं टैलन फालें के जगह and क्योंकि वह एक psychic type Pokemon है तो poison वाले cross dimension में वह बहुत जदा काम आएगा तो चलो आप टेलिपोर्ट कर लेते हैं poison वाले dimension में let's go boy टेलिपोर्ट three two one and हम अब जाएंगे poison वाले dimension में हम पहुँच चुके हैं poison वाले dimension में चलो दिखते हैं हमारे पास साथ पिन है तो सौत अद का डायलोग बदला या पिर नहीं ओके डायलोग तो वही है तो चलो इस डायलोग को खत्म कर देते हैं कि या बॉइ यह तो सेम ही डायलोग है तो यहां पर इसका कोई की काम नहीं ओ नो बॉइ ऐसा नहीं होने चाहिए नहीं यह ठीक नहीं है सभी के सभी पोकेमोन हमारे poison हो चुके है लॉल तो चलो चलते हैं या यार अब हमें उदर से फिर से जाना पड़ेगा और हमारे सारे पोकेमोन poison है इस तरफ से चल के देखते हैं इस तरफ क्या है ओके हम इस तरफ पहुँच चुके है अरे यार चलो इसको हरा देते हैं तो हमने इसको हरा दिया है एद हमें मिलता है एक hardstone जिसकी मदद से हम शायद से stone type आयमेन की rock टाइप जिम में जा सकते हैं आयमिन की जीम में तो नहीं बलकि हम क्रॉस डामेंशन में जा पाएंगे बट मुझे लगता है कि पहले मुझे हील कर लेना चाहिए क्योंकि मेरे पोकेमॉन की हालत बहुत जादा खराब है यहां पर एक ट्रेनर है इसको हरा के हम बहार जाएंगे हील करने के लिए चलो मैं इ जाओ बिल्डू तेर पास कोंसे पोकेमॉन है जल्दी से दिखा हमको अरे यहार इस गेम में एक कमी है कि सभी के सभी पोकेमॉन ट्रेनर्स के डायलोग्स होना सेम है थोड़ा से डिफरेंट रखना चाहिए था सभी के सभी डायलोग्स को तो चलो यूज़ करते हैं साइश जी करते हैं साइश ऌक देखते ही की कितना डामेश भाशता है इस इस पोकेमॉन को ना इस हमने गिंगाल को भी हरा इस हिरा है वान हिट को क्योंस को जो होता है न तो हमने दूंग को आहां रिया है में लेक्स्षिमा, सुप कम्सां की वेनस और इजी पीजी बॉइस इसको भी हम साहे शौक मार घालाते थे लेट्स गो देखते हैं कि कितना डामेश पहुशता है और हमने थार्ट पोकेमोन को भी वन हीट के ओकर दिया है लेट्स सी कि हमें क्या मिलता है ओके बॉइ हमें प्लीस पिंस दे दो ओके ड्रैगन फैन भी मिल चुका है चलो चलते हैं उस तरफ देखते हैं कि आखरी ट्रेनर कोई बची है या फिर नहीं या फिर बचा है यहाँ पर एक है शायद से यह हमें पिंदेगा इफ यू बीट मी यप हमें वो प्राइस मिलने वारा है एंड वो प्राइस कौन सा होगा लेट सी इसके पास भी तीन पोकेमोन होने वाले है लेट सी कि कौन कौन से पोकेमोन आए के वीजिंग नाइस इसको हम वन हिट के ओ कर सकते हैं प्लीज यार वन हिट के ओ हो जा मज़ा आ जाएगा एंड हमने ओ बॉई थोड़ी सी एक्सपी पर बच गया एक्सपी नहीं और हमारी कार्डी वार भी चले गई कोई बात नहीं लेट्स गू लक्सरे तो चलो यूज करते हैं अब लक्सरे का नया अटेक अम इनकी नया अटेक तो आया नहीं बट सुपर पावर का इस्तिमाल करते हैं ये तो आदा ग्राउंट टाइप है ना तो थोड़ा सा काम में नहीं आएगा बिल्कुल काम में नहीं आएगा मैं तो या कैसे ही बोल रहा था ना अट्विक कर दिया है उसने एंड लग्सरे गया यार गया लगसरे हम हारने वाले है इससे लेट स go हाईड्रैगन चलो देखते हैं कि हमारा हाईड्रैगन कितना ताकट वर है ड्रेको मिट्योर लेट्स गो ओके यार सुपर पावर यूज कर दिया है हमारा हाईड्रैगन गया है क्योंकि वह आधर डाक टाइब पोकेमॉन था वोगी तोड़ा सा एचपी बचा है तो हम एक और बार ड्रैको मेटियोर का इस्तमाल कर सकते हैं एंड इस बार सही निशाना पड़ा यार रही नीडो कींग नहीं कुईन ओके बढ़ारी नहीं यार नीडो कुईन यह नहीं हो सक की लास्ट पोकेमॉन कुंसा है इसका एंड लास्ट पोकेमॉन है यार पास चॉइसोजस्पेक्स तोह मने दिया है रिसचतर लूड़ाह यड़्यूचरक में ऑना श्जच क्यार क्योंकि हमसें च पेर जैस्ट गड़ा हैं और मिलता है म कि पाधिस पोईन सिर्यू है याइ वह अब हमें लास्ट मिल चुका है जो कि है पॉजन पिन हम जा आ सकते हैं और चल्लेंज है साथ अथ को तो उसके लिए एक प्रॉपर स्ट्राटेज्य मना के आते हैं यार पहले मैं अपने पोकेमोंको हील करतू पहले लेट्स गू हमने अपनें पोकेमों को हिल कर लिया है नस ज जिम क्यों है एंड अनाफिशिल है भी तो इतनी ताकत वर क्यों है यह जिम लाइक इसके अंदर ही आठ जिम से आठ जिम्स है लिटरली क्योंकि आठ पिंस हमें कलेक्ट करने पड़े अलग-अलग टाइप फाइनली अब हम चैलेंज कर सकते हैं सौत अथ को जिसका हम इंतसार कर रहे थें तीन इपिसोड से यह तो फूर्त इपिसोड है तो चलो यार चैलेंज करते हैं सौत अथ को भी न रुके हुरे मुझे स्टार्टिंग से ही पता था राशी कि तुम यह कर सकती हो तो वेल तुमने क्या सुचा है मेरे जिम के बारे में क्या यह कूल नहीं है क्या अब वक्त आ चुका है कि क्लाइमेक्स को शुरू किया जाए दे ग्रैंट फिन नाले लेडिज एंट जिंटलमेंन क्या आप रेडी हो हम्म क्या राशी तुम रेडी हो येस अफकोस आम रेडी बहुत अच्छे तो तुमें बैटल किस फॉर्मैट में चाहिए सिंगल या फ मुझे बता था कि तुम यही चूस करोगी हम्म तो होल्ड़ान यूर सीट्स एव्रिवन लेट्स रॉक या बोई बैटल शुरू हो जिकी है साथ और मेरी वेली साथ तो लूसी जैसी दिखती है ना है ना पोक्यूमान एमिरल में जो लूसी थी बैटल फ्रंटियर में यान बॉइ ऐसा नहीं होना चाहिए अगर ऐसा होगा तो मैं हार जाओंगा ना स्वार्ट्स डेंस यूस करते हैं I don't know bruh 100 लेवल के पोक्यूमान आएंगे ऐसा तो मुझे उम्मीद भी नहीं था एंड हमारा गलेट गया यार गया गया ओ नहीं पॉजन भी हो गया बॉइ ऐसा नहीं होना चाहिए लेट सी कि क्या हम हरा पाएंगे या पिर नहीं जैन हेड़ बर्ड लेट्स गो अगर ये जैन हेड़ बर्ड अच्छे से लगा I mean कि फेंट किया सरपेरियर को सरवाइपर था सरपेरियर नहीं हमने सरवाइपर को हरा दिया है तो मैं अब ताकतर हो जान sonra लेट से मुझे बता है कि गलेट अकेले कर्सक्ता है तो चला ही इस में करता यार tämä सभासom बहुत खतर नहीं वाइल प्लूम है नक्स्ट पोक्मौन तो हम अपनी पोक्वान को चेंच कर लेते हैं Let's go Hydreigon एंड हाइड्रेकन को बाहर बोलाने के बाद में अपने गलेट को हील कर लेता हूँ वाइल प्लूम हमारे सामने आ चुका है यार लेवल हंड्रेट का वाइल प्लूम लेटरल एक ग्रास अन पॉजन टाइप पोक्यूमान तो चलो अब हील कर लेते हों पोक्यूमान को कहा गया यार फूल रोड निस फूल रेस्टोर हमारे पास है तो अब हम यूज कर सकते हैं अपने गैलेट पर एन इसके बाद हम फुल रेस्टोर तो ओके स्टेटेस भी हो जाता है नाइस स्लीप पाउडर यूज़ कर दिया इसने कोई बात नहीं हमारा हाई ड्रेगन कभी न कभी तो उठ जाएगा न बेज की तेरी वेट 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 रुख तेरे गोल भी बताता हूँ हाई ड्रेगन लेट्स को फाइगा ब्लास्ट एंड ड्रेगन तो सो रहा है लिट रिएए यार जल्दी से उठ जा जाए है रहा है तुम दार्ट पर ज्यादा असर नहीं होगा न स्लज बॉम का बहुत जादा असर होता है अर बहुत जादा से आज गांज यार तेरे ही तो उपर है सब हाइड्राइगन तो गया हमारा पोक्मोन हार चुका है एंड हमारे पास अब सिर्फ पाच पोक्मोन बच है एंड सौथ आध के भी पास पाच पोक्मोन बच है लेट सीखी कौन जीता है 100 लेवल वाले पोक्मोन की ट्रेनर या फिर मैं लेट्स गो टैलन फ्लेम चलो यूज़ करते हैं फ्लेयर ब्लेट्स एंड दिखने की कितना डैमेश पहुचता है फ्लेयर ब्लेट्स से 100 लेवल के पोक्मोन को प्लीज फेंट कर दे यार प्लीज चाहें तू मर जाए बट ओके रिकॉइल बहुत ज्यादा लगेगा ओ रिकॉ के लेफ्ट ओवर था इसलिए हील हुआ सिर्फ थोड़ा सा तो अरे रन तो ने कर सकता में रन क्यूं कर रहा हूं चलो मैं अपने पोक्मोन को हील कर लेता हूं मेरे पास हूल रिस्टोर एक है कि हमारे पास उठाने के लिए कुछ है नहीं गया नहीं है शायद से ओके नहीं आए नहीं यह लेट सी और कुछा बैग में ही ही नहीं चलो अबसिफ्प मुझे है कि हमारा टैनल फ्लेम जल्दी उठे गया या फिर नहीं जितने जल्दी हमारे तैनल फ्ल Michal Classic ओतना अच्छा है हमारे लिए लेट सी कि टैलन फ्ल्म ढट कर दो हो या 2 हमारी बैंड बज़ साथ अताकतवर है यार मुझे लगता है कि मैं हारने वाला हूँ गाइस ओके लेट्स गो गाड़े वार एंड साइशॉक का कमाल दिखाओ इसको ट्रेस ओके ट्रेस क्लोरोफिल एबिलिटी हमारे पास आ चुकी है ओके लेट्स यूज साइशॉक एंड देखने हैं कि कितना ड इसको तो में वन हीट कर सकता हूं अपने गाड़े वार के साथ बस उसकी स्पीड ज्यादा ना हो अफकोस हमरे गाड़े वार की स्पीड जादा है बस वन हीट के ओ हो जाएंजिये पोकीमान फिर बहुत ज्यादा मजा आएगा कर दाण एक और यार थोड़ा रह गया बस घय हमारी कॉपचा के रखना पड़ेगा क्यूंकि वही लास्ट अगी पोकेमॉन है उमारे पास ये लेट्स यूज सर्फ अफकोस एंड उसने अपने को वापस ले लिया है गैंगार को बोला लिया है यार उदमिले में हमारा ग्रेनिंजा यूज़ कर रहा है सर्फ तो सर्फ के साथ हमने बहुत ज़्पढ़ दैमज दे दिया है गेंगार को चलो देखते हैं कि क्या हम हरा पाएंगे या फिर नहीं गेंगार को ओकेंगार तो गया यार गेंगार गया अब उसके भी तीन पोकेमोन वज़े है and मेरे भी तीन पोकेमोन let's see कि कोन जीतेगा क्या मेरी टीम जितेगी या फिर साथ की टीम सॉरी सौथ टोथ ओके नेक्स पोकीमोन है किंग आइ मिन की नीडो किंग नीडो किंग तो पहले ही वाट लग चुकी है उसकी अल्रेडी लेट्स गो सर्फ ग्रीदिजा बहुत ज्याद बहुत ज्याद टागतवर है यार लिक्तरली ग्रेनिजा बहुत ज्याद दाकत्वर है जल्दी से कमेंड में डाल दो ग्रेनिजा ओपी बॉइ हमने हरा दिया है नीडिकिन को लेट सी की ओ अमंगस हैं अमंगस नहीं अमंगस पता नहीं क्या नाम है इस पोकेमॉन का इसको भी हम हरा देंगे वेसे यह ग्रास एंड पॉईजन टाइप था ना ओकी लेट सी अगर यह ग्रास हुआ ना तो बहुत जादे दिकत पड़ेगी इसको हराने के लिए ओके ग्रास भी है इसलिए तो नौट वेरी एफेक्टिव बोल रहा है स्पोर कर दिया है उसने हमारा ओर निंजा सो गया लिटरली यह जो सोने वाली मतलव की अटेक करते हैं न यह लोग बहुत ही जादा दुगदायक Halo logo वा ग्रृठेंगानेगानध नहीं गया हमारा ओर गया तैंक्स तरे निजा इतनी, जादा मैदत करने के लिए, बट समया यही तक था अब तो तुम सोए हुए हुई रहोगे है ना चलो यूज करते हैं अब सर्फ अफकोस बाट हमारा कणिंजा तो अभी भी सो रहा है लिटरली क्लियर स्मॉक कर दिया इससे क्या होता है हाँ अब समॉक से शायद डामिज पढ़े यप बैमिज पढ़ गया यार चलो अब हमें अपने गलेड को ही यूज करना पड़ेगा लेट्स को गलेड गलेड तुम इकल सकते हो मुझे पता है फॉर्ट देंस लेट्स गो पहले फॉर्ट देंस कर लेते हैं ताकि अटेक बढ़ जा no एसा नहीं होना चाहिए चलो येजो य यूज़ करते हैं अब अपने full restore को ओकी full restore कहा पर है मेरा ये रहा full restore and max revive है मेरे पास तो चलो यूज़ करते हैं max revive किस पर यूज़ करें हई ड्रेगन पर यूज़ करते हैं हई ड्रेगन बहुत चाहत था मारा तो वो शायद से काम आ जाएगा हमें फिर गलेड पर यूज़ करेंगी हम फूल रेस्टोर क्लियर स्मॉक कर दिया है उसने इससे कुछ नहीं होगा रे बेटा अब हम तुमारे बैंड बजाने वाले हैं क्योंकि अल्रेडी गलेड का जो अटैक है नहीं स्टैट्स उसने रिमूव कर दिये कोई बात नहीं फूल रेस्टोर का इस्तमावल करते हैं एंड हील करते हैं अपने गलेड को एंड गलेड हमारा वापस से उड़ चुका है एंड गीगा ड्रेंस से कुछ नहीं होगा रे बाबा देखना मैं तुम्हें कैसे हराता हूं अब बहुत कुछ हो जाधा अमंग असने अगर अभी भी स्वार्ज जैन्स हमारा जिन्दा होता ना तो यह कब का खतम हो जाता यह पोकिमॉन ओकी इसने तो स्पोर कर दिया है फिर से तो हम फिर से एक बार क्या फूल रेस्टोर यूज़ कर पाएंगे प्रेश वाटर है हमारे पास तो चलो यूज़ करना चाहिए यार मुशको कुछ भी ने करते यार वैसे भी वो गीगा ड्रेन यूज़ करके हमारी एचपी खाएगा तो चलो यूज़ करते हैं जहन है बट जब तक गलेड उट जाएगा तब तक तो हार ही जाएगा ओल्रेड़ी ओकी स्लज़ वाम करते हैं उसन तुमरे बहुत जादा याद आगी तो चलो अब यूज़ करते हैं अपने हाइड ड्रेगन को बहार आ जाओ यार हाइड ड्रेगन स्टार्टिंग में ही हाल गए थे इस बार तो मदद कर दो यार चलो यूज़ करते हैं फाइब लास्ट लेट्स गो एंड अमंग उस एक ही अब लुज़ को मतलोगी सॉतात का मैं क्या बोल रहा हूं मुझे नहीं मालूं लेट सी कि लास्ट वो कि मूं को सा ओ डस्ट अप इट विल बी इजी पीजी क्यूंकि हमारे पास ए फाइल ब्लार्स लेट्स गो फाइब लास्ट एंड बॉई हमने रा दिया है लास्ट वू कुमार को मैं बॉल ही रहा हूं क्योंकि वन्हीट की होने वाला है यह भूग नहीं हुआ यार, नहीं हुआ वन इट की ओ कुई यो कुई बटैश नहीं कर दिया है पता है इस अटेक का स्पेलिंग या फी प्रनाउनिसिशन किया है आई तिंक यह कूई वह डैंस ही है अब एक ही बार हम ही यूस करना पड़ेगा इस अटेक को लेट्स गो फाय ब्लास्ट एंड हमने हरा दिया है डस्टॉक्स को इस बार तो गया यार डस्टॉक्स यप नहीं उसने कुईवर डैंस किया था इसलिए लाइक उसकी शक्ती बढ़ गई है न प्लीज यार हाई ड्रेगन सिर्फ एक ही अटेक जिल ले यार प्लीज प्लीज मैं क्या नहीं यार हाई ड्रेगन गया लिटरली गया हाई ड्रेगन एंड डस्टॉक्स की थोड़ी सी एच पी बच्ची है एंड हमारा लास्ट पोक्यमोन बचा है जो कि यह लक्सरे चलो देखते हैं कि क्या हमारा पाएंगे या फिर नहीं लेट्स गो ए फैएड यूस करो या सूपर पावर या फिर वोल्ट स्विच लेट्स गो वाइल चार्ज बग बचा रहे यार लगज़े प्लीज तेरे उपर सब कुछ प्लीज ओ बच गया हमारा लगज़े और वाइल चार्ज लेथ गो लेट्स गोरीकोल कर डैमिज दाद इसकोप, तैट वास आसम, वो, कॉंग्रेचुलेशन इस राशी तुम ये कर दिखाया, आगर कर तुमने एमेजियम का कौन केर कर लिया, बहुत अच्छे, हम अभी भी ऑफिशल जिम नहीं है, पर फिर भी हम तुमें एक प्यारा सब बैज दे शक्त हैं, है ना, ये लो तुम प्यार से मना है, इसे अच्छे से रखना, कितना अच्छा देख रहा है ना, ओके, फाइन, मैं मानती हूँ कि ये जादा कुछ ठीक नहीं है, और पता नहीं क्या है, बट तुम्हारे लिए तो जर्नी एक रिवार्ड थी है ना, अब मैं चाहती हूँ कि तुम ये अपने प अच्छा लगा, फिर से मिलेंगे राशी, और एमेजीम के बारे में अपने फ्रेंड्स को बताना मत बूलना, ओकी से हो रहा है हमारा गेम, एमेजीम में बस इतना ही था, उसका कोई भी विनिंग नहीं था, सौत अफ्ते जो बोला था स्टार्टिंग में, कि अगर तुम्हें जाना है कि अमेजीम क्या है, ओ यहाँ पर लिखा है, इस यूफलेम को ही जाके पूछूंगा कि इस गेम का अर्थ क्या है, तो हमने इसको रहा दिया है, और वो बोलती है कि, जर्नी तुम्हारे लिए सप्राइज थी न, ना कि एक जिम बैटल, अगर तुम्हें बैज मिलता है, तो बैज तुम रखो, बहुत प्यारा बैज है, तो चलो देखते हैं कि क्रेडिट्स की बाद हमें और कुंसी चीज देखने को मिलती है, लेट्स गो बोईस, क्रेडिट्स देख लो, ओकी बोईस, हम वापस से पहुंच चुके हैं यहां पर, लेट्स गी अब हम बाहर जा पाएंगे या फिन नहीं, प्लीज, ओकी नहीं जा सकते हैं, तो यह एक शाट गेम है, और यही एक गेम था, लेट्स ही की हमें बेट्च, जो मिला है, वो बेट्च कैसा दिखता है, शायद से पीन वाले, मतलम की पीन जहां पर है ना वही पर हमें बेट्च रखा है, acquaint पेचर होगाई और आयार estate रखा है, इसको बैज कहते हैं यार पोकी बॉल को तोड़ मरोड दिया है इन्होंने कोई बात नहीं इसे भी हमें बैज मिल गया न लेट सी कि यहाँ पर हमें बैज मिलता है यहाँ पर नहीं यहाँ पर तो रखा ही नहीं है बैज क्या इसको हम पलटा सकते हैं यब पलटा सकते हैं बड़ पीछे तो बैज ही नी तो यार शायद से यही तक यह गेम था इस गेम के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले एक इंट्रेसिंग गेम में देखते हैं कि नेक्स्ट गेम में कौन सा लाऊंगा अंटिल देन पीस आउट एंड सायनारा मुझे लक्ष तक पहुचाता है मज़ा आएगा खेलो बहतरी दाओ शुरुआत से पहले फिसल के कि जाओ